नमो नारायण। Gurumantra With Daati Maharaj के यूट्यूब के चैनल पर सभी मित्रों का, सभी साथियों का हृदय से स्वागत, अभिनंदन, आभार। जय शनि महाराज, जय गौ माता, वंदे मातरम। ओम ग्राम ग्रीम ग्राम शाह गुरुवे नमः। बृहस्पति देवताय नमः। यह आज विषय है देवाधिदेव बृहस्पति देव का राशि परिवर्तन। तेरह महीनों के बाद देवाधिदेव बृहस्पति देव स्वराशि धनु से मकर राशि में प्रवेश करेंगे और मकर राशि में पहले से देवाधिदेव शनिदेव गोचर कर रहे हैं, तो बृहस्पति देव और शनिदेव का मिलन मकर राशि में हो रहा है। बीस नवंबर सन दो हज़ार बीस दोपहर एक बजकर पच्चीस मिनट पर देवगुरु बृहस्पति शनिदेव के साथ मकर राशि में प्रवेश करेंगे। और मकर राशि में जब देवाधिदेव बृहस्पति देव प्रवेश कर रहे हैं उस समय उत्तरा आषाढ़ा नक्षत्र है, तो यूं कह सकते हैं देवगुरु बृहस्पति देव उत्तराषाढ़ा नक्षत्र में मकर राशि में प्रवेश करेंगे। और यहां बीस नवंबर से छह जनवरी दो हज़ार इक्कीस तक बृहस्पति देव उत्तरा आषाढ़ा नक्षत्र में रहेंगे। तेरह महीनों के बाद देवगुरु बृहस्पति का राशि परिवर्तन। भगवान शनि के साथ देवगुरु बृहस्पति अब गोचर करेंगे मकर राशि में। बड़ी भ्रांतियां हैं, बड़ा भ्रम है कि बृहस्पति देव अब नीच राशि में, अपनी नीच राशि में, प्रतिकूल राशि में प्रवेश कर रहे हैं। ग्रह न नीच होते न ऊंच होते, उनकी अपनी गति है, सुबह सुबह अपना है उनका। लेकिन मकर राशि में देवगुरु बृहस्पति का प्रवेश अनुकूल नहीं माना गया है, ये विद्वानों का मत है। लेकिन यहाँ एक अनोखा आश्चर्यजनक युति होने जा रही है कि देवाधिदेव शनिदेव स्वराशि मकर में गोचर कर रहे हैं और बृहस्पति देव का मकर राशि में प्रवेश, बृहस्पति और शनिदेव का मिलन अपने आप में बड़ा अद्भुत और नीच भंग राजयोग। जो, जो प्रतिकूलता है वो समाप्त हो गई और यहां दोनों ही देव देने की अवस्था में है, दोनों ही छप्पड़ फाड़कर बारह के बारह राशियों को कुछ न कुछ जरूर देंगे यदि उनकी जन्मकुंडली में बाकी ग्रह सब योगायोग ठीक है तो।
तो मैं यहां कहना चाहता हूं, क्योंकि मेरे आराध्य देवाधिदेव शनिदेव है और शनिदेव की आराधना में रहते हुए हमेशा मैंने वो बात कही जो मेरा अनुभव है, न मेरा लादने का स्वभाव है, न मैं विवाद करता हूं और न मुझे तर्क करना आता है। ये मेरा अपना मत है। सभी विद्वानों को प्रणाम करते हुए ये कहना चाहूंगा कि ये मेरा मत है, मानो न मानो आपकी मर्जी। यहां भगवान शनिदेव दातार बनेंगे, क्योंकि भगवान शनिदेव को बृहस्पति का मिल रहा है साथ। 6 जनवरी 2021 तक उत्तराषाढ़ नक्षत्र और उत्तराषाढ़ नक्षत्र सूर्य का नक्षत्र और सूर्य और बृहस्पति में मित्रता है। 6 जनवरी से बृहस्पति देव नक्षत्र परिवर्तन करेंगे, श्रवण नक्षत्र में प्रवेश करेंगे। 6 जनवरी से लेकर 4 मार्च 2021 तक श्रवण नक्षत्र में रहेंगे और श्रवण नक्षत्र चंद्रमा का नक्षत्र है, चंद्रमा और बृहस्पति में मित्रता है। फिर 4 मार्च से लेकर 4 मार्च से लेकर, मेरी बात को बड़े ध्यान से समझने की कोशिश करिएगा कि जो मैं समझाने जा रहा हूं वो बहुत अद्भुत है आपके लिए और ये गणनाएं आपको बड़ा लाभ देगी, क्योंकि आप समझ लेंगे तो आपका बड़ा अच्छा रहेगा। बृहस्पति देव उत्तराषाढ़ नक्षत्र 6 जनवरी से, और 6 जनवरी के बाद 6 जनवरी से 4 मार्च तक श्रवण नक्षत्र और 4 मार्च से लेकर 20 नवंबर 2021 तक धनिष्ठा नक्षत्र में रहेंगे और धनिष्ठा नक्षत्र मंगल का नक्षत्र है और मंगल और बृहस्पति में मित्रता। तो सूर्य और शनि का मिलन, नीच भंग राजयोग और तीनों के तीनों ग्रह, तीनों के तीनों नक्षत्र देवाधिदेव बृहस्पति देव के मित्र नक्षत्र हैं और वहां बैठकर देवाधिदेव बृहस्पति देव अनुकूल, लाभदायक और सफलता से भरा हुआ संकेत हम सब के लिए दे रहे हैं। मित्रों, शनिदेव का दातार होना अपने आप में बड़ा अद्भुत और बड़ा ही अलौकिक है, क्योंकि बृहस्पति देव और शनिदेव का मिलन, बृहस्पति देव पर शनिदेव की दृष्टि मणिकांचन योग बनाती और यहां तो देवाधिदेव बृहस्पति देव नीचभंग राजयोग में भगवान शनिदेव के साथ है। तो बृहस्पति देव और शनिदेव की दोनों दृष्टि है, क्योंकि बृहस्पति देव की दृष्टि तो अमृत बरसाती बरसाती है, लेकिन यहाँ भगवान शनिदेव की दृष्टि भी अनुकूल और लाभदायक फल प्रदान करेगी। और सबसे बड़ी बात यह है कि दोनों देव अपनी पूर्ण दृष्टि सप्तम से एक भाव को एक साथ देखेंगे, यह भी अपने आप में बड़ा अलौकिक है। ये जो बृहस्पति का शनिदेव के साथ भ्रमण काल है, 12 राशियों के लिए कुछ न कुछ कुछ न कुछ लाभ जरूर देगा।
स्वराशि शनिदेव मकर राशि में और बृहस्पति देव का प्रयोग नीचभंग राजयोग के कारण बृहस्पति देव का जो प्रतिकूल प्रभाव था पूर्णतः समाप्त हो गया। और फिर याद दिला रहा हूं मैं बार बार कि बृहस्पति देव और शनिदेव का मिलन मणिकांचन योग बनाता है। देवाधिदेव शनिदेव देने के लिए तैयार बैठे हैं और बृहस्पति देव ने उनका साथ दिया, यानी दो और दो ग्यारह। शनिदेव होंगे दातार, भरेंगे आपकी झोलियां, मिटेंगे आपके कष्ट और घर में आएगी सुख शांति। 5 अप्रैल 2021 से लेकर 14 सितंबर 2021 तक अतिचारी रूप में बृहस्पति देव कुंभ राशि में चले जाएंगे। 18 जून से लेकर 19 अक्टूबर तक वक्री अवस्था में रहेंगे उसी वहीं पर, और 19 अक्टूबर से पुनः बृहस्पति देव मार्गी होंगे और 14 सितंबर से 20 नवंबर तक, 14 सितंबर से 20 नवंबर तक 2021 तक मकर राशि में रहेंगे बृहस्पति देव। बृहस्पति देव विद्या, धन, ज्ञान, संतान, परिवार, सुहाग, इस ये सब बिना देवाधिदेव बृहस्पति देव की कृपा के बिना संभव नहीं है। साझेदारी में कार्य में लाभ चाहते हैं तो बृहस्पति देव की कृपा चाहिए। और संपूर्ण भचक्र में, नवग्रह मंडल में, गोचर में देवाधिदेव शनिदेव और बृहस्पति देव दोनों की विशेष भूमिका होती है। ये दोनों ग्रह यदि अनुकूल और लाभदायक अवस्था में है तो अमन है, चैन है, शांति है। एक महत्वपूर्ण बात यह है कि ये जब दोनों ग्रह अनुकूल और लाभदायक फल प्रदान करते हैं तो मनुष्य सुकून और शांति से जीता है। दूसरा एक महत्वपूर्ण मसला यह है कि दोनों ग्रहों की तीन पूर्ण दृष्टियां है। बृहस्पति देव पंचम दृष्टि, सप्तम पूर्ण दृष्टि और नवम पूर्ण दृष्टि, और शनिदेव की तीसरी, सातवीं और दसवीं। और दोनों ही ग्रह अपने आप में अलौकिक ग्रह है। जहां एक और बृहस्पति धर्म के कारक है तो देवाधिदेव शनिदेव कर्म के कारक। धर्म और कर्म का मिलन और अपनी पूर्ण सप्तम दृष्टि से एक भाव को एक साथ देखेंगे और ये देखना बड़ा शुभ होगा। देवाधिदेव बृहस्पति देव की दृष्टि में अमृत और शनिदेव इस समय दातार की दृष्टि से देखेंगे तो ये अद्भुत है, अद्भुत है। देवगुरु बृहस्पति का अपना प्रभाव है। जीवन में सुख, स्वास्थ्य, समृद्धि, सकारात्मकता बिना देवगुरु बृहस्पति की कृपा से मिल नहीं सकती। यदि हम लोगों की जन्म कुंडली में बृहस्पति अनुकूल है तो हमारे पास जीवन की गाड़ी सुगमता से अपनों के साथ आगे बढ़ जाती है। साल 2020 के बारे में कुछ समझाने की ज्यादा जरूरत नहीं है। आप सभी लोग जानते हैं कि इस कोरोना वायरस ने हमारी जो जीवन की गाड़ी है वो पटरी से नीचे उतार दी। पूरा संसार उतार चढ़ाव के इस बवंडर को झेला है और अभी भी झेल रहा है। परंतु 20 नवंबर 2020 बृहस्पति देव मकर राशि में देवाधिदेव शनिदेव के साथ गोचर करेंगे, जीवन में अनुकूलता आएगी और जीवन की उतरी पटरी पर, जो जीवन की गाड़ी उतर गई पटरी से, पुनः पटरी पर आने लगे। 2021 कैरियर, कारोबार, परिवार, स्वास्थ्य, शिक्षा, सामाजिक, राजनीतिक सेवा, इन सारे मसलों पर पुनः अच्छे परिणाम आपको देखने को मिलेंगे। जनवरी के मध्य से लेकर मार्च आते आते कैरियर, कारोबार और शिक्षा संबंधी कार्य में पुनः गति नजर आएगी। वे लोग जिन्हें शिक्षा संबंधी क्षेत्र में कुछ परिवर्तन करना है उनके लिए क्या रहेगा संदेश 2021 में या बृहस्पति की राशि परिवर्तन से? क्या 2021 में हम नए व्यापार प्रारंभ करेंगे? क्या हमारी नौकरी लगेगी? क्या हमारा प्रमोशन होगा? क्या हमारा राजनीतिक वर्चस्व बढ़ेगा? क्या राजनीतिक सफलता मिलेगी? क्या सामाजिक सेवाओं को अवसर मिलेगा? क्या घर में बरकत होगी? क्या परिवार के सदस्य एक साथ बैठ पाएंगे? क्या शादी विवाह के मसले हल होंगे? क्या अविवाहितों के विवाह होंगे? क्या तलाक की स्थिति टलेगी? क्या घर में पैसा आएगा? क्या संतान को सफलता मिलेगी? ये सारी बातें देवाधिदेव बृहस्पति देव के क्षेत्र में आते आती हैं। और अब हम हमको और आपको झांकना होगा अपने भीतर में हम कहाँ खड़े हैं, क्या है हमारा लक्ष्य, क्या देवगुरु बृहस्पति लक्ष्य प्राप्ति में हमारे सहायक होंगे या फिर आएगी बाधा। इस विषय पर लेकर मैं आपके सामने हूं कि देवगुरु बृहस्पति का राशि परिवर्तन कैसा रहेगा। इन देवाधिदेव बृहस्पति देव की संपूर्ण जानकारी के बाद अब मैं बात करूंगा आपके 12 राशियों की। 12 राशियों पर क्या प्रभाव रहेगा, क्या लाभ मिलेगा और क्या होगी हानि, इन सारा निचोड़ को लेकर अब मैं राशिफल पे आ रहा हूं। सबसे पहले मेष राशि। मेष राशि वालों को बृहस्पति देव और शनिदेव दसम भाव से गोचर करेंगे और दसम भाव में देवाधिदेव शनिदेव शश नामक शुभ योग बना रहे हैं और बृहस्पति देव के साथ नीच भंग राजयोग में है। बृहस्पति देव नवम और बारहवें भाव और शनिदेव दसम और एकादश भाव के स्वामी होकर दसम भाव में विराजमान है। और बृहस्पति देव की पंचम पूर्ण दृष्टि दूसरे भाव में है और दूसरा भाव धन का भाव है, परिवार का भाव है। सप्तम पूर्ण दृष्टि चतुर्थ भाव है जो सुख का भाव है, भूमि भवन माता का भाव है और नवम पूर्ण दृष्टि अष्टम भाव पर है। ये योगा योग है।
तो कैरियर और कारोबार की दृष्टिकोण से, क्योंकि बृहस्पति देव की पंचम पूर्ण दृष्टि धन भाव पर है, तो कैरियर संबंधी परेशानियों से मुक्ति मिलेगी मेष राशि वालों को। सरकारी और गैर सरकारी नौकरी में आप हैं तो आपको मनोनुकूल प्रमोशन होगा, मनोनुकूल स्थानांतरण होगा, साथ ही आर्थिक सुदृढ़ता बढ़ेगी। आप व्यवसाय में हैं तो व्यवसाय में सफलता मिलेगी, लाभ मिलेगा, मार्केट में आपकी साख, मान सम्मान और यश बढ़ेगा। बृहस्पति देव और शनिदेव दोनों की सप्तम दृष्टि चतुर्थ भाव है, दोनों ग्रहों की एक साथ दृष्टि चतुर्थ भाव है, सुख का भाव है, माता का भाव है, जनता का भाव है। आप राजनीति में हैं तो आपकी यश और कीर्ति बढ़ेगी, माता का आशीर्वाद मिलेगा, भूमि भवन का लाभ मिलेगा और पारिवारिक सुख बढ़ेगा। 5 अप्रैल 2021 से लेकर 14 सितंबर 2021 तक कुंभ राशि में अतिचारी गति से बृहस्पति प्रवेश करेंगे। इन महीनों में मेष राशि वालों को थोड़ा सा सावधानी जरूर बरतनी पड़ेगी। अत्यधिक आत्मविश्वास से बचें, क्रोध पर काबू रखें, विवादित सौदों में पूंजी निवेश नहीं करें, वाहन आदि को सावधानी से चलाएं। लेकिन अप्रैल, मई और जून में परेशानियां कुछ कम रहेगी। देवगुरु बृहस्पति की पूर्ण नवम दृष्टि छठे भाव पर है। शत्रुओं से छुटकारा मिलेगा, रोगों से छुटकारा मिलेगा, कानूनी मसले हल होंगे, राजनीतिक और सामाजिक परिस्थितियां आपके अनुकूल रहेगी और लाभदायक रहेगी। अधिकारी वर्ग का पूर्ण सहयोग प्राप्त होगा। यदि आप प्राइवेट जॉब में है तो पदोन्नति के अवसर की प्रबल संभावना है। आय के साधन उपलब्ध होंगे। यदि आप नौकरी कर रहे हैं उसके साथ साथ आपके आय के साधन भी बढ़ेंगे। 18 जून 2021 से लेकर 19 अक्टूबर 2021 ये वक्री अवस्था है। 18 जून 2021 से 19 अक्टूबर 2021 तक कुछ बातें जिन पर आपको ध्यान देना होगा। एक, अपनी आर्थिक परिस्थितियों को देखते हुए कार्य करिए। मेरी बात को बड़े ध्यान से समझिएगा, क्योंकि आर्थिक परिस्थितियां थोड़ी सी टाइट नजर आ रही है। पैसा सोच समझकर खर्च करना पड़ेगा और विवादित सौदों में पूंजी निवेश नहीं करें, इस बात का विशेष ध्यान रखें। यह था आपका कैरियर और कारोबार। और परिवार की दृष्टिकोण से बात करूं तो बृहस्पति देव और शनिदेव सप्तम दृष्टि सुख भाव पर है, यानी चौथे भाव पर है। चल और अचल संपत्ति की प्राप्ति का प्रबल योग, भूमि भवन वाहन का सुख लाभ मिलेगा, पारिवारिक मसले हल होंगे, पारिवारिक परेशानी से मुक्ति मिलेगी। देवगुरु बृहस्पति और शनिदेव पारिवारिक सामंजस्य और सौहार्दपूर्ण वातावरण बनाने में पूर्ण सहयोग देंगे। नहीं, पारिवारिक सामंजस्य बड़ा अच्छा रहेगा, दाम्पत्य सुख अनुकूल रहेगा, जीवन साथी का पूर्ण सुख प्राप्त होगा और घर में कोई शुभ और मांगलिक कार्य संपन्न होंगे। बहुत सुंदर ग्रह योगायोग है पारिवारिक दृष्टिकोण। आप युवा हैं तो युवाओं को इस वर्ष मतलब नवंबर से लेकर 2021 नवंबर तक का जो समय है वो व्यवसाय और नौकरी संबंधी कार्य में परिश्रम से सफलता मिलेगी।
मेहनत का पूर्ण फल प्राप्त होगा। लाभ के लिए थोड़ा सा संघर्ष जरूर करना पड़ेगा, लेकिन ये संघर्ष आपकी सफलता में चार चांद लगाएंगे। परिवार आपके साथ में खड़ा रहेगा। आर्थिक परेशानी की वजह से जो मन परेशान था उससे आपको राहत मिलेगी, मनोबल ठीक रहेगा। धैर्य से काम ले और अनावश्यक तनाव को अपने ऊपर हावी नहीं होने दे। तो 20 नवंबर 2020 से लेकर 20 नवंबर 2021 तक का समय मेष राशि के युवाओं के लिए अनुकूल और लाभदायक संकेत दे रहा है। शादी विवाह और मंगल कार्यों में सफलता तो मिलेगी, लेकिन थोड़ा सा बुजुर्गों की सलाह जरूर लें। हैं आप विद्यार्थी, विद्यार्थियों को सफलता के लिए थोड़ा सा कठिन परिश्रम करना पड़ेगा और बहुत ज्यादा जरूरी नहीं हो तो स्कूल और कॉलेज ना बदले, क्योंकि स्कूल और कॉलेज बदलने में आपकी पढ़ाई प्रभावित होगी। इस बात पर विशेष ध्यान दें। मेष राशि वालों, स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से भी सावधानी का संकेत नजर आ रहा है। खान पान में स्वच्छता रखें और पेट संबंधी बीमारी नहीं हो, इस बात पर ध्यान दें। एसिडिटी या लीवर संबंधी कोई प्रॉब्लम है तो तुरंत चिकित्सा का सहारा लें, आपके लिए बड़ा शुभ रहेगा। यात्रा, बृहस्पति देव का ये राशि परिवर्तन यात्राओं का पूर्ण संकेत दे रहा है। कारोबार के लिए की गई यात्रा में लाभ तो मिलेगा, लेकिन थोड़ा सा संघर्ष करना पड़ेगा, क्योंकि ये पूरा तेरह महीनों के लिए राशि परिवर्तन है। तो कुछ बातें हैं जो बहुत जरूरी आपके लिए, विशेष बातें जो मैं आपको बताना चाह रहा हूं, क्योंकि 18 जून 2021 से 19 अक्टूबर 2021 तक वक्री अवस्था में रहेंगे बृहस्पति देव। प्रत्येक कार्य में धैर्य और संयम से करना जरूरी है। एक के बाद एक धीरे धीरे कदम उठाए, अन्यथा लाभ की बजाय हानि होगी। मतलब जल्दबाजी में कोई काम नहीं करे, जल्दबाजी से बचना होगा और स्वयं की संतुष्टि को भी देखना बहुत जरूरी है। घड़ा भरता नहीं भाई, कई बार संतुष्टि का घड़ा भरा रहना बहुत जरूरी है। और जल्दबाजी से कोई भी कार्य करेंगे तो सफलता नहीं मिलेगी। बृहस्पति देव और राहु की दृष्टि कभी भी अच्छी नहीं मानी गई, इसलिए माता के स्वास्थ्य को लेकर लापरवाही नहीं बन दे, इस बात का ध्यान, माता के स्वास्थ्य के प्रति सजग रहे। और ऑफिस में जिनके साथ आप काम कर रहे हैं उन पर भी आपको विशेष ध्यान देना होगा। तो मेष राशि वालों, ये था तेरह महीनों का आपका राशिफल। बृहस्पति देव के राशि परिवर्तन की कारण जो संकेत था वो मैंने आपको बताया। कहीं कोई प्रॉब्लम है तो प्रत्येक माह की त्रयोदशी, चाहे वो कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी हो चाहे शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी, भगवान शिव का रुद्राभिषेक करिएगा, आपके सारे कष्ट मिटेंगे। पक्षियों को दाना डालना, चींटियों को आटा, शक्कर में आट, आटे में शक्कर मिला के डालना बड़ा अच्छा रहेगा। और जन्म कुंडली में बृहस्पति आपका अनुकूल है और इष्ट फल अच्छे हैं तो आपको तर्जनी अंगुली में सवा पांच रत्ती पुखराज धारण करना बहुत अच्छा रहेगा।
कैरियर, कारोबार, परिवार, स्वास्थ्य, कहीं भी कोई परेशानी है तो लगातार लगातार 40 गुरुवार गाय को गुड़ और केला खिलाएगा, सारे कष्ट मिटेंगे। नमो नारायण, नमो नारायण, नमो नारायण, नमो नारायण। पुनः मेरा निवेदन कि मैं हथेली में सरसों नहीं उगाता और नहीं मैं दावे करता और नहीं मैं सर्वज्ञ और न मैं देवज्ञ हूं। भारतीय सनातन संस्कृति से प्रेम करता हूं और भारतीय सनातन संस्कृति अद्भुत धरोहर ज्योतिष है जिसका प्रति मेरा अपना लगाव है। ये विचार मेरे अपने हैं। सभी विद्वानों को पुनः प्रणाम करते हुए मैंने अपने विचार रखे हैं। मानो न मानो आपकी मर्जी, सेकंड ओपिनियन का अधिकार आपका था, आपका है और आपका रहेगा। नमो नारायण। Gurumantra With Daati Maharaj, ये आपका चैनल है और मैं श्रद्धा से इस पे आता हूं और जो भी बताता हूं राष्ट्रहित में बताता हूं। पुनः हृदय से, पुनः हृदय से आपकी सुखी, स्वस्थ और समृद्धशील जीवन की मंगल कामना के साथ सबको मेरा नमो नारायण, नमो नारायण। मित्रों, पिछले 30 साल से मैं गायों की सेवा में हूं। सैकड़ों गायें हैं मेरे पास में, हजारों गायें मेरे पास में, राजस्थान में भी है, दिल्ली में भी है, और मेरे जीवन का हिस्सा रहा है बेटियां और गायें। आप सभी लोग जानते हैं कि मैं 96 से बेटी बचाओ पे काम कर रहा हूं और उससे पहले से मैं गायों पे सेवा कर रहा हूं और मुझे भारतीय गौ माता की सेवा करने में बड़ा आनंद आता है। मेरा जीवन इसे सुकून और शांति से भरता है और मेरा साधना में मन लगता है। ये मेरा निजी सुख है गौ माता, मैं कोई आप पे लाद नहीं रहा हूं। पिछले कई दिनों से मेरी आर्थिक परिस्थिति आपसे छुपी नहीं है। इस समय थोड़ा सा मेरी आर्थिक परिस्थिति अनुकूल नहीं है और गौ माता की सेवा में तकलीफ आ रही है। मैंने राष्ट्र से कभी नहीं कहा कि मुझे धन दीजिए, मैं ये नहीं कहता, लेकिन आप सभी लोग मेरे से मिलना चाहते हैं, आप सभी लोग मेरे से अपनी समस्याओं का समाधान चाहते हैं, उसके लिए मुझे समय देना होगा। लोगों ने मुझसे कहा कि दाती महाराज आप लोगों से बात करिए, और उसी आशा के साथ मैं आपसे बात कर रहा हूं कि आप वास्तव में मेरे से बात करना चाहते हैं। आप चाहते हैं कि क्योंकि मैं व्यक्तिगत तो मिलूंगा नहीं, व्यक्तिगत तो मिल नहीं पा रहा हूं, लेकिन गूगल मीट पे या जियो मीट पर या जो भी सोशल मीडिया का सिस्टम है उस पर आप मिलने चाहते हैं तो ये नंबर है। लेकिन मेरा निवेदन है, मेरी फीस नहीं, मेरी गायों की सेवा। आप गौशाला में 2100 रुपया सेवा दीजिए, दान दीजिए, और वो बता देंगे आपको कि शनिधाम गौशाला का अकाउंट नंबर है, ये उसका पेटीएम नंबर है।
या गूगल, जो भी जो भी सिस्टम पेमेंट का होगा वो आप लोगों को बताएंगे। इतना सा मुझे सहयोग करिए और जब आप मुझसे मिलना चाहेंगे तो वो लोग जरूर, मैं, मैं ये ये मैं आपका सहयोग कह रहा हूँ, इससे मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि मुझे धन दीजिए, लेकिन मेरी गायें सुखी हो गई तो मेरा मन बहुत प्रफुल्लित और प्रसन्नचित होगा, हृदय से दुआ दूंगा, क्योंकि मुझे मेरी गायें सुखी चाहिए। इसीलिए मैं आज पहली बार, आप इतने वर्षों में पहली बार कह रहा हूं कि शनिधाम गौशाला में इक्कीस सौ रुपया डालकर जो नंबर आ रहे हैं उस पर आप अपना date of birth, time of birth, place of birth भेजिए और मैं आपको समय जरूर दूंगा और मैं वीडियो पर आपसे बात जरूर करूंगा, जितना मैं जानता हूं आपको सहयोग जरूर करूंगा। वो संपूर्ण राष्ट्र से क्षमा मांगते हुए पहली बार ये निवेदन कर रहा हूं, कहीं ये मत सोचना कि मैं व्यापारी हूं या धन चाहिए। परिस्थितियां ऐसी है कि मैं मेरी मां की सेवा नहीं कर रहा हूं। गाय मेरी मां है, मेरे जीवन का आधार है, ये मेरी राष्ट्र की धरोहर है। मैं गो संरक्षण और गो संवर्धन पर पिछले तीस साल से लगा हुआ हूं। इस समय थोड़ी सी परिस्थितियां अनुकूल नहीं है, तो मैं मेहनत करूंगा आपके लिए। मुझे मांगना नहीं आता, मैं अपनी मेहनत का पहली बार अपने परिश्रम का प्रतिफल मांग रहा हूं आप लोगों से कि भाई इक्कीस सौ रुपया गौशाला में दान दीजिए या जो सेवा दीजिए, जाइए कुछ भी जो आप करें देकर आप वो जो नंबर आ रहे हैं इस पर बताइए, समय मिलेगा और मैं आपसे बात जरूर करूंगा। और ये उपाय करिए, वैसे भी मेरी आप इस उपाय करने से मेरी जरूरत आपको नहीं पड़ेगी, लेकिन मेरी जरूरत है बात करने की है, तो गाय की सेवा आपको करनी होगी। ओम नमो नारायण, ओम नमो नारायण, ओम नमो।